ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, तोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे। आप सोच रहे होंगे कि मैंने अभी ये गाना क्यों गुनगुनाया, तो आपको बता दें कि इस गाने के बोल भाजपा और जदयू पर बिल्कुल फिट बैठता है। नमस्कार, आप देख रहे हैं rabg live और मैं हूं आपके साथ नुपुर शर्मा। जी हां, अगर चुनावी चाणक्य prashant kishore की बातों को सही माने तो यह गाना भाजपा और जदयू की दोस्ती पर बिल्कुल फिट बैठेगा। दरअसल prashant kishore का कहना है कि bihar में फिर से हो सकता है भाजपा और जदयू के बीच गठबंधन। जैसा कि bihar की जनता के एक बड़े वर्ग का कहना था कि भाजपा और जदयू की दोस्ती में फेविकॉल का दम है, टूटेगा नहीं, लेकिन राजनीतिक स्वार्थ सिद्धि के लिए यह गठबंधन टूट गया। पर राजनीतिक रणनीतिकार prashant kishore ने दावा किया है कि bihar के मुख्यमंत्री nitishkumar भाजपा के संपर्क में हैं और अगर स्थिति की मांग होती है तो वह फिर से पार्टी के साथ गठजोड़ कर सकते हैं। prashant kishore ने कहा कि nitishkumar ने जदयू सांसद और राज्यसभा के उपसभापति harivanshnarayansingh के जरिए भाजपा के साथ बातचीत की एक लाइन खुली रखी है। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि harivanshnarayansingh को इसी वजह से अपने राज्यसभा पद से इस्तीफा देने के लिए नहीं कहा गया है, भले ही जदयू ने भाजपा से नाता तोड़ लिया हो। उनका कहना है कि लोगों को यह ध्यान में रखना चाहिए कि जब भी ऐसी परिस्थितियां आती हैं तो वह भाजपा में वापस जा सकते हैं और भाजपा के साथ काम कर सकते हैं। हालांकि जदयू ने इस दावे को खारिज कर दिया है और कहा कि nitishkumar फिर कभी भाजपा के साथ हाथ नहीं मिलाएंगे। जनता दल यूनाइटेड के पार्टी प्रवक्ता kctyagi ने कहा कि bihar के मुख्यमंत्री ने सार्वजनिक रूप से घोषणा की है कि वह अपने जीवन में फिर कभी भाजपा से हाथ नहीं मिलाएंगे। त्यागी ने कहा कि हम उनके दावों का खंडन करते हैं। उन्होंने यह भी बताया कि nitishkumar 50 साल से अधिक समय से सक्रिय राजनीति में हैं और prashant kishore 6 महीने से। जदयू नेता ने कहा कि prashant kishore ने भ्रम फैलाने के लिए इस तरह की भ्रामक टिप्पणियां की हैं। गौरतलब है कि prashant kishore ने 2 अक्टूबर को पश्चिम चंपारण से भितिहरवा स्थित गांधी आश्रम से अपनी पद यात्रा शुरू की और उन्होंने व्यवस्था को बदलने के लिए लोगों के समर्थन की मांग करते हुए bihar से होकर अगले 12 से 15 महीनों में 3500 किलोमीटर की यात्रा पूरी करने की ठानी है। वैसे prashant kishore ने जदयू को लेकर जो आरोप लगाए हैं वो निराधार भी नहीं है।
अगर जदयू ने bihar की सत्ता से भाजपा को बाहर कर दिया तो फिर उसे राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह से भी इस्तीफा लेना चाहिए था, वरना prashant kishore के साथ साथ अन्य लोग भी कह सकते हैं कि जल्द ही परिस्थितियां बदलने पर भाजपा और जदयू के बीच फिर से हो सकता है गठबंधन। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बने रहे हमारे चैनल rabgnews के साथ। धन्यवाद।